आज उनसे मिले संगम की इस बेला में।
ओम शांति। दुनिया में जब कोई एक दूसरे से मिलते हैं तो बातचीत करते हैं, दिल की बात सुनाते हैं, कुछ लेन देन करते हैं, कारोबार करते हैं। परंतु संगम युग पर जब हम आत्माएं अपने परम पिता परमात्मा से मिलती हैं तो आवाज़ में नहीं आती, बिल्कुल उल्टा आवाज़ से परे हो जाती हैं, रूह रिहान करती हैं। यहाँ केवल पाना है, यहाँ कुछ देना नहीं है, यहाँ केवल फ़ायदा है, यहाँ आनंद है, सुख है, प्रेम है। पर सांसारिक मिलन में बिल्कुल इसके विपरीत है। तो संगम युग का ये कुंभ मेला, जिसकी यादगार आज भी सागर और नदी पर मेला लगता है, आज भी दुनिया याद करती है। इस मंगल मिलन मेले में कितनी प्राप्तियां समाई हैं, ये केवल हम आत्माएं और हमारा बाबा जानता है। तो इस यादगार को और अधिक कैसे हम अपने जीवन के अंदर सदाकाल की प्राप्तियों का स्रोत बनाएं, आज हम बाबा की साकार मुरली से समझेंगे। आज है 18 तारीख, 18 दिसंबर 2023। बाबा के मधुर महावाक्य हैं, मीठे बच्चे, आत्मा और परमात्मा का मिलन ही सच्चा सच्चा संगम अथवा कुंभ है। इस मिलन से तुम पावन बनते हो। यादगार में फिर वह मेला मनाते हैं। प्रश्न है, तुम बच्चों में किस बात की बहुत बहुत सयानप चाहिए? किस बात की सयानप चाहिए? उत्तर है, ज्ञान की जो नाजुक बातें हैं उन्हें समझाने की बहुत सयानप चाहिए। युक्ति से ज्ञान मार्ग और भक्ति मार्ग को सिद्ध करना है। ऐसे समझाना है कैसे, जैसे चूहा फूंक भी मार देता है और काट भी लेता है। तो सर्विस की युक्तियां रचनी है। कुंभ मेले पर प्रदर्शनी लगाकर अनेक आत्माओं का कल्याण करना है। पतित से पावन होने की युक्ति बतानी है। तो बाबा को याद भी करना है और सेवा भी करनी है। आज का गीत है, इस पाप की दुनिया से कहीं दूर ले चल।
इस पाप के दुनिया से अब कहीं ले चल। इस पाप की दुनिया से अब कहीं ले चल।
ओम शांति। बाप बैठ बच्चों को समझाते हैं, पाप की दुनिया को कलयुगी, पतित, भ्रष्टाचारी दुनिया कहा जाता है और फिर पुण्य की दुनिया को सतयुगी, पावन, श्रेष्ठाचारी दुनिया कहा जाता है। परम आत्मा ही आकर पुण्यात्मा, पवित्र आत्मा अथवा पुण्य की दुनिया बनाते हैं। मनुष्य पुकारते हैं। किसको बुला, बुलाते हैं पर मनुष्य आत्माएं? पतित पावन बाप को। परंतु खुद पावन नहीं है। अगर समझते पतित पावनी गंगा है अथवा त्रिवेणी है, फिर पुकारते क्यों है? क्या कि हे पतित पावन आओ। अगर गंगा पतित पावनी है, त्रिवेणी पतित पावनी है, फिर किसको बुलाते हैं? क्योंकि वो तो इस दुनिया में ही है ना। गंगा व त्रिवेणी तो है ही, उनके होते हुए भी पुकारते रहते हैं। बुद्धि फिर भी परमात्मा की तरफ जाती है। बुला रहे हैं तो बुद्धि ऊपर की ओर जाती है। परमपिता परमात्मा जो ज्ञान सागर है, उनको आना है। सिर्फ आत्मा नहीं, लेकिन पवित्र जीवात्मा कहा जाएगा।
अभी पावन जीवात्मा तो कोई है नहीं। पतित पावन बाप आते ही तब हैं जब सतयुगी पावन दुनिया की स्थापना करनी है और कलयुगी दुनिया का विनाश करना है। ज़रूर संगम युग पर ही आएंगे, कलयुग और सतयुग के संगम युग पर। संगम को कुंभ भी कहते हैं। त्रिवेणी का संगम है, तीन नदियां मिलती हैं, उनका संगम है, उसका नाम रख दिया है कुंभ। कहते हैं तीनों नदियां आपस में मिलती हैं। वास्तव में है दो नदियां, दिखाई दो ही देती हैं, परंतु तीसरी को कहते हैं कि वो गुप्त नदी है। तीसरी नदी को गुप्त कह देते हैं। तो क्या इस कुंभ के मेले में पतित से पावन होंगे? जो दुनिया में कुंभ का मेला लगता है, क्या उससे लोग पावन बन जाते हैं? पतित पावन को तो ज़रूर आना है। ज्ञान का सागर वह है। इस ज्ञान से आत्मा पतित से पावन बनती है। वास्तव में तो ज्ञान सागर की बात है, लेकिन वो फिर त्रिवेणी की बात कर देते हैं। पतित दुनिया को पावन बनाना, कलयुग को सतयुग बनाना, यह तो परम पिता परमात्मा का ही काम है, न कि मनुष्यों का। यह तो सब ब्लाइंड फेथ है, अंधविश्वास है। अब अंधों की लाठी चाहिए। हम्म, फिर क्या चाहिए? लाठी चाहिए। तुम अब लाठी बने हो। नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार अंधों की लाठी बने हैं, उनको सतमार्ग दिखाने वाले बने हैं। लाठियां भी किस्म किस्म की होती हैं। कोई लाठी सौ रुपए की और कोई दो रुपए की भी मिलती है। यहाँ, यहाँ भी सब नंबरवार है। कोई सौ रुपए का तो कोई दो रुपए का। कोई तो बहुत सर्विसेबल है। जब बीमार होते हैं तब सर्जन को बुलाना पड़ता है। अब यह है ही पतित दुनिया, तुम पावन बन रहे हो। कहा जाता है आत्मा परमात्मा अलग रहे बहुकाल, फिर जब परमपिता परमात्मा अनेक आत्माओं के बीच आते हैं तो उसको कहा जाता है संगम का कुंभ।
मनुष्य कुंभ के मेले पर बहुत दान करते हैं। अब बाबा दुनियावी कुंभ का मेला और ये जो सच्चा सच्चा आत्मा परमात्मा का मेला है, दोनों का कंट्रास्ट बताते हैं। वह कमाई होगी साधु संतों को और गवर्नमेंट को। वहाँ जो मनुष्य दान पुण्य करते हैं उसे या तो साधुओं को कमाई होती है या फिर गवर्नमेंट को होती है। यहाँ यहाँ तुमको तन मन धन सहित सब कुछ दान करना होता है पतित पावन बाप को। वह फिर तुमको भविष्य में स्वर्ग का मालिक बनाते हैं। तो यहाँ पर किसकी कमाई होती है? हम आत्माओं की। वह नाम लेते हैं त्रिवेणी का। नाम किसका होता है? त्रिवेणी का। और दान किसको देते हैं? दान देते हैं साधु संतों को। वास्तव में संगम उसको कहेंगे जहाँ सब नदियाँ आकर सागर में मिले। वास्तव में संगम का मतलब सागर और नदियों का मेला। तो जहाँ सब सागर से मिले नदियाँ, उसको संगम कहना चाहिए। वहाँ सागर तो है नहीं, सागर तो है नहीं, नदियाँ हैं। यह तो नदियाँ आपस में मिलती हैं। नदियाँ और सागर के मिलने को ही सच्चा सच्चा मेला कहा जाता है। तो यहाँ संगम युग पर हम सभी मनुष्य आत्माएं, हम ज्ञान की नदियाँ ज्ञान सागर से मिलती हैं। तो यह सच्चा सच्चा कुंभ। लेकिन यह भी ड्रामा में नोंद है, कुछ कर नहीं सकते। इसमें गवर्नमेंट को भी रेल, मोटर, गाड़ी, ज़मीन आदि से बहुत कमाई होती है। तो यह कमाई का मेला लगता है, स्थूल कमाई का। इन बातों को तुम बच्चे जज कर सकते हो, क्योंकि तुम हो ईश्वरीय मत पर। तो कुंभ के मेले का अर्थ निकालना चाहिए। बाबा ऐसे यानी निबंध देते हैं। जो सेंसिबल बच्चे हैं उनको उठाना चाहिए। नंबर वन सबसे सेंसिबल तो है मम्मा, फिर दूसरा है संजय यानी जगदीश भाई साहब, जिसको फिर बांटने के लिए पर्चे बनाने पड़े। यह त्रिवेणी पतित पावनी नहीं है। पतित पावन तो सर्व का सदगतिदाता एक शिव बाबा है। त्रिवेणी को तो सदगतिदाता नहीं कहेंगे। यह नदियां तो हैं ही, है ना, आने की बात नहीं।
गाते हैं पतित पावन आओ, आकर पावन बनाओ। तो यह पर्चे निकालने चाहिए। पतित पावनी कौन, इस बात पर बहुत सारे पर्चे छपाकर है ना लोगों में बांटने चाहिए। बहनों भाइयों, क्या पतित पावन ज्ञान सागर परमपिता परमात्मा है या यह नदियां? यह तो सदैव है। परमात्मा को तो पुकारा जाता है आने के लिए, है ना। इस तरीके से उस पर लिखित हो। वास्तव में पतित पावन तो एक परमात्मा है। आत्माएं और परमात्मा अलग रहे बहुकाल। वही सतगुरु आकर सबको सदगति दे वापस ले जाते हैं। ज्ञान स्नान तो वास्तव में परमपिता परमात्मा से करना चाहिए। पावन दुनिया की स्थापना परमपिता परमात्मा कराते हैं। तुम उसे नहीं जानते हो, तुम उसे जानते नहीं हो। भारत जब श्रेष्ठाचारी था तब उसमें देही अभिमानी देवताएं रहते थे। उसे शिवालय कहा जाता है। अब कुंभ पर जाकर बच्चों को प्रदर्शनी लगानी चाहिए समझाने की। अभी तो सब जगह जहाँ भी मेला लगता है, बाबा के सभी बच्चे वहाँ पर जो भी सेंटर वाले होते हैं सभी बड़ा बड़ा मेला लगाते हैं। तो ये शुरू की बात है। तो बाबा राय देते हैं कि वहाँ पर भी बच्चों को जाकर प्रदर्शनी लगानी चाहिए समझाने के लिए। समझाना है पतित पावन एक बाप है। वह कहते हैं मैं आता ही तब हूँ जब पतित से पावन बनाना होता है, तो प्रतिज्ञा करनी पड़े। रक्षाबंधन भगवान से ताल्लुक यानी संबंध रखता है, न कि साधु संतों से। वहाँ पर तो दिखाते हैं ना, ब्राह्मण जाते हैं अपने यजमानों को रक्षा सूत्र बांधते हैं, है ना। परंतु बाबा बताते हैं इसका ताल्लुक परमात्मा से है, साधु संतों से नहीं है। प्रतिज्ञा परमपिता परमात्मा से की जाती है, न कि त्रिवेणी से। हे बाबा, हम आपकी श्रीमत से पावन बनने के लिए प्रतिज्ञा करते हैं। बाप भी कहते हैं मैं तुमको पावन दुनिया का मालिक बनाऊंगा। यह है बाबा के इशारे।
इसमें सर्विस करने वाले बहुत तीखे चाहिए। बाबा तो बस इशारा देगा, डायरेक्शन देगा, बाकी करना तो हमें है। चित्र भी और बनाने पड़े। जब मेले पर प्रदर्शनी लगाएंगे तो फिर चित्र भी वैरायटी चाहिए। इसके लिए अच्छा मंडप लेना पड़े। हम्म, तुम्हारे दुश्मन भी बहुत निकलेंगे। कोई समय आग लगाने में देरी नहीं करेंगे। तो ये सब तो हुआ था। किसको झगड़ा करना होता है तो गाली देने लग पड़ते हैं। तुमको तो वो गाली भले दे, पर हमको क्या करना है? तुमको तो निरहंकारी बन साइलेंस में रहना पड़े। ब्रह्मा कुमारियां मशहूर तो हो गई हैं, पर्चे आदि ज़रूर बांटने हैं। कुंभ के मेले का खास महत्व रखते हैं। वास्तव में महत्व अभी का है। हम्म, यह भी ड्रामा का खेल है। वहां से भी कोई का कल्याण हो सकता है, परंतु मेहनत लगती है। कांटों को फूल बनाने में मेहनत लगती है। कुंभ के मेले में प्रदर्शनी करने में भी हिम्मत चाहिए, जान पहचान चाहिए, जो कोई विघ्न ना पड़े। तुमको सिद्ध करना है क्या कि पतित पावन कौन है। मनुष्य पावन दुनिया स्वर्ग को याद भी करते हैं। कोई मरता है तो कहेंगे फलाना स्वर्गवासी हुआ। वहां तो बहुत माल ठाल होते हैं, कहाँ? स्वर्ग में। वहां से फिर यहाँ बुलाकर खिलाते क्यों हो? पितरों को खिलाते हैं। और पुराने ज़माने में ब्राह्मण में भी उस आत्मा को बुलाते थे। तो बाबा कहते कि जब वो स्वर्ग में मालठाल खा रहे हैं फिर यहाँ क्यों बुलाते हो? तुम श्रीनाथ के मंदिर में देखेंगे कितने माल बनते हैं, सच्चे घी में बनते हैं। अब श्रीनाथपुरी और जगन्नाथपुरी, हम्म, जगन्नाथपुरी में भी बनते तो हैं पर माल नहीं मिलते, वहाँ पर चावल का भोग लगाते हैं। वास्तव में है ही एक बात, एक ही बात, परंतु वहाँ श्रीनाथ द्वारे में देखेंगे तो बहुत वैभव बनते हैं। वास्तव में है एक ही बात, परंतु श्रीनाथ द्वारे में तो वैभव बनते हैं और जगन्नाथपुरी में सिर्फ फीके चावल का भोग लगता है, घी आदि कुछ नहीं पड़ता।
यह फर्क बताते हैं। गोरा है तो ऐसे माल, और सांवरा है तो यह सूखा चावल। ये अंतर बताते हैं कि आत्मा जब गोरी थी, सतयुग में थी तो माल ठाल थे, और वही आत्मा जब काली हो गई, कलयुग अंत में आ गई, तो फिर दिखाते हैं बिल्कुल सूखे चावल। राज बड़ा अच्छा है, यह बाप बैठ समझाते हैं। हम्म, दुनिया वाले नहीं समझते। श्रीनाथ द्वारे में इतना भोग लगाते हैं तो फिर पुजारी लोग दुकान में बेचते भी हैं, उनका धंधा भी चलता रहता है, उन्हों की कमाई का आधार भी उस पर है। मिलता मुफ्त में है, फिर कमाते हैं। मिलता तो मुफ्त में है क्योंकि इतना ज़्यादा भोग चढ़ जाता है, फिर उस भोग का क्या करेंगे, फिर वो उसी भोग को बेच देते हैं। तो फ्री में मिलता है परंतु फिर कमाते हैं। तो देखो कितनी अंधश्रद्धा की बातें हैं। यह है भक्ति मार्ग, ज्ञान मार्ग, सदगति मार्ग है। गंगा स्नान से थोड़ी सदगति होती है, बड़ा युक्ति से समझाना है। कैसे, क्या युक्ति बाबा ने बताई आज? जैसे चूहा फूंक देकर काटता है। हम्म, कैसे काटता है चूहा, है ना, उसके मुंह से कुछ लिक्विड निकलता है तो उसका एनेस्थेटिक इफेक्ट होता है, तो वो जगह सुन्न हो जाती है, फिर काट लेता है। तो ऐसे युक्ति से काटता है, फिर जब खून निकलता है तो बाद में पता चलता है। बड़ी ही सयानप चाहिए समझने और फिर समझाने की। कितनी नाजुक बातें हैं। मनुष्य कहते हैं कि हे परम पिता परमात्मा, तुम्हारी गतमत तुम ही जानो। ऐसे कहते हैं ना, तुम्हारी गतमत तुम ही जानो और ना जाने कोई। इसका अर्थ तो समझते ही नहीं, बोलते हैं समझते नहीं। तुम्हारी श्रीमत से जो सदगति मिलती है वह तुम ही कर सकते हो और कोई कर ना सके। सर्व का सदगतिदाता एक है। सर्व अक्षर जरूर डालना है। समझाया बहुत जाता है परंतु समझने वाले तो बहुत थोड़े निकलते हैं। प्रजा तो बहुत बनती रहती है। मनुष्य खुदा के नाम पर बहुत दान पुण्य करते हैं तो एक जन्म के लिए फल मिल जाता है। यहाँ तो 21 जन्म के लिए मिलता है।
ईश्वर अर्थ दान करने से ताकत मिलती है। यह ईश्वर को जानते ही नहीं तो ताकत ही नहीं रही है। दान पुण्य कर रहे हैं भगवान के नाम पर, और वैसे अगर करें तो ताकत मिले, परंतु जानते नहीं है तो ताकत भी नहीं। हिंदुओं के गुरु गोसाई तो ढेर हैं, क्रिश्चियन का देखेंगे तो एक है, है ना? एक का कितना रिगार्ड है। रिलीजन इज माइट कहा जाता है। अभी तुमने रिलीजन को समझा है तो कितनी ताकत मिलती है। अब में सब समझ आ गया है कि हम सभी एक आदि सनातन देवी देवता धर्म के थे, तो कितनी ताकत मिलती है। बाबा कहते हैं बच्चे सबको यही वशीकरण मंत्र दो। बच्चों को बाप कहते हैं तुम जहाँ से आए हो उसे याद करो। कहाँ से आए हैं? परम धाम से। तो उसे याद करो तो अंतमति सोगति हो जाएगी। बाप को याद करने से ही पावन बन सकते हो, पाप दग्ध होंगे। बाप और वर्षे को याद करना है, जिससे सारा चक्र बुद्धि में आ जाता है। गृहस्थ व्यवहार में रहते देह के सर्व संबंधों से बुद्धि निकाल बाप के साथ जोड़ने का पुरुषार्थ करना है, जो फिर अंत समय भी वही याद पड़े। और कोई की याद पड़ी तो क्या होगा? तो सजा खानी पड़ेगी और पद भी कम हो जाएगा। तो वास्तव में कुंभ कल्प के संगम को कहा जाता है, जब आत्माएं और परमात्मा मिलते हैं। परमात्मा ही आकर राजयोग सिखाते हैं। वह है पुनर्जन्म रहित, परंतु बच्चे तो समझते नहीं हैं। श्रीमत पर चलते नहीं तो बेड़ा पार कैसे हो? बेड़ा पार होना माना राजाई पद पाना। श्रीमत से ही राजाई मिलती है। श्रीमत पर नहीं चलते तो आखिरीन खत्म हो जाते हैं। सजनिया साथ में वह चलेंगी जिसका दीपक जगा हुआ होगा।
जिनके दीवे बुझे हुए हैं वह साथ में थोड़ी चलेंगे। अनन्य बच्चे ही चलेंगे, बाकी तो नंबरवार पिछाड़ी में आएंगे, लेकिन पवित्र तो सब बनेंगे। सब आत्माएं भी एक जैसी ताकत वाली नहीं हो सकती। हर एक आत्मा का पार्ट अपना अपना है, एक जैसा पद नहीं मिल सकता। अंत में सबका पार्ट क्लियर हो जाएगा। झाड़ कितना बड़ा है, कितने मनुष्य हैं। मुख्य तो जो बड़े बड़े टाल टालियां हैं, जो मुख्य धर्म हैं, वह देखने में आएंगे। मुख्य है फाउंडेशन, बाकी तो बाद में आते हैं। उनमें ताकत कम होती है। स्वर्ग में सभी नहीं आ सकते हैं। भारत ही हेवन था, ऐसे नहीं कि भारत के बदले जापान खंड हेवन हो जाएगा। हम्म, ऐसे हो नहीं सकता। अच्छा,
मीठे मीठे सर्व से एबल आज्ञाकारी बच्चों पर माता पिता बाप दादा का याद गुड मॉर्निंग।
हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को गुड मॉर्निंग, नमस्ते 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 बाबा। फिर है रात्रि क्लास, यह 24 अप्रैल 1968 की। बच्चों को समझाया गया है और धर्म स्थापक कोई सभी का कल्याण नहीं कर सकते हैं, केवल अपने धर्म की आत्माओं का कल्याण करते हैं। वह आते हैं सभी को ले जाते हैं। हम्म, वह आते हैं सभी को ले आते हैं। जो लिबरेट कर गाइड करते हैं उनका ही गायन है। वह भारत में ही आते हैं, सबको लिबरेट करते हैं, गाइड बनकर ले जाते हैं। तो भारत सभी से ऊंच देश ठहरा। क्यों? क्योंकि ऊंचे ते ऊंचा शिव बाबा केवल भारत में ही आते हैं। भारत की बहुत महिमा करनी है। बाप ही आकर सर्व की सद्गति करते हैं, तब ही शांति होती है। विश्व में शांति थी सृष्टि के आदि में, स्वर्ग में एक धर्म था। हम्म, अभी अनेक धर्म है। बाप ही आकर शांति स्थापन करते हैं। कल्प पहले मिसल करते हैं। तुम बच्चों को ज्ञान मिला है तो विचार सागर मंथन चलता है।
और तो कोई का चलता ही नहीं है। यह भी तुम समझते हो। देह अभिमान के कारण देह को ही पूजते हैं। आत्मा पुनर्जन्म तो जरूर यहाँ ही लेगी ना। अभी तुम समझते हो पावन तो एक ही है। बाप ही गुप्त ज्ञान देते हैं, जिससे सभी की सद्गति हो जाती है। बाकी हनुमान व गणेश आदि जैसे कोई होते ही नहीं है। ऐसे नहीं है किसी के नाक की जगह सूंड हो, है ना, ऐसा कोई नहीं होता। इन सभी को कहा जाता है पुजारी। अच्छा, रूहानी बच्चों प्रति रूहानी बाप व दादा का याद प्यार, गुड नाइट। रूहानी बच्चों को रूहानी बाप की नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार पहला, सजाओं से बचने के लिए क्या करेंगे? देह के सर्व संबंधों से बुद्धि योग निकाल एक बाप से बुद्धि योग जोड़ना है। क्या करना है? देह के सर्व संबंधों से बुद्धि योग निकालना है और एक बाप से बुद्धि योग जोड़ना है। अंत समय में बाप के सिवाय कोई याद न आए, इसका पुरुषार्थ करेंगे। दूसरा, निरहंकारी बन, साइलेंस में रहे, कांटों को फूल बनाने की मेहनत करनी है। श्रीमत पर अंधों की लाठी बनना है। पावन बन, पावन बनाना है। वरदान है समर्थ संकल्पों द्वारा जमा का खाता बढ़ाने वाले होली हंस भव। होली हंस कैसे बनेंगे? जब समर्थ संकल्पों द्वारा जमा का खाता बढ़ाएंगे। जैसे हंस कंकड़ और रत्न को अलग करते हैं, ऐसे आप होली हंस अर्थात समर्थ और व्यर्थ को परखने वाले। जैसे हंस कभी कंकड़ को चुग नहीं सकते, अलग करके रख देते, छोड़ देते, ग्रहण नहीं करते, ऐसे आप होली हंस व्यर्थ को छोड़ समर्थ संकल्पों को धारण करते हो। व्यर्थ तो बहुत समय सुना, बोला, किया, लेकिन उसके परिणाम में सब कुछ गवाया। अब गवाने वाले नहीं, जमा का खाता बढ़ाने वाले हो। हम्म, तो क्या करेंगे?
होली हंस बनेंगे, व्यर्थ को छोड़ेंगे, समर्थ संकल्पों को धारण करेंगे। स्लोगन है, स्वयं को ईश्वरीय मर्यादाओं के कंगन में बांध लो तो सर्वबंधन समाप्त हो जाएंगे। हम्म? स्वयं को ईश्वरीय मर्यादाओं के कंगन में बांध लो तो सर्वबंधन समाप्त हो जाएंगे। बिल्कुल इजी तरीका आज बाबा ने बताया। हम्म? तो आज सभी क्या विशेष होमवर्क करेंगे? हम्म? सब बातों से बुद्धि योग निकालकर एक बाबा से बुद्धि योग जोड़ने का अभ्यास करेंगे। कहने में तो सहज आता है, परंतु ये बुद्धि योग निकालने में बहुत टाइम जाता है, है ना? क्योंकि कहाँ ना कहाँ मन में या अवचेतन मन में ये सारी बातें रहती ही हैं। व्यर्थ कहीं ना कहीं अपनी जगह बनाकर बैठा हुआ होता है। तो हमें क्या करना है? सब बातों को छोड़ एक ही याद में बैठना है। तो अभी सब बैठेंगे बाबा की याद में।
उपकार तुम्हारा बाबा किन शब्दों में मैं गाऊं, इस दिल ने जो पाया है वो कैसे मैं समझाऊं। उपकार तुम्हारा बाबा किन शब्दों में मैं गाऊं, इस दिल ने जो पाया है वो कैसे मैं समझाऊं। उपकार तुम्हारा बाबा।
मरुभूमि बनी जीवन में हरियाली बनकर आए। मुरझाए से इस मन पर खुशहाली बनकर छाए, खुशहाली बनकर छाए। तुलना के योग्य नहीं तुम, उपमा किसकी बताऊं। इस दिल ने जो पाया है वो कैसे मैं समझाऊं। उपकार तुम्हारा बाबा। दुर्गम जीवन के रास्ते पग पग पर कांटे चुभते, थी दिशाहीन मानवता दानवता में थे पलते, दानवता में थे पलते। पथ सुगम बनाया तुमने, बस तेरी महिमा गाऊं। इस दिल ने जो पाया है वो कैसे मैं समझाऊं। उपकार तुम्हारा बाबा। निश्चिंत बनाया जीवन, चिंता हरना सिखाया।
हर मन की पीड़ा पीना तुमने हमको सिखाया, तुमने हमको सिखाया। तुमसे हर गुण को लेकर सबको मैं गुणी बनाऊं। इस दिल ने जो पाया है वो कैसे मैं समझाऊं। उपकार तुम्हारा बाबा किन शब्दों में मैं गाऊं। इस दिल ने जो पाया है वो कैसे मैं समझाऊं। उपकार तुम्हारा बाबा।